कि यह रही हमारी पेंसिल फ्रेंड्स इस तरीके से नहीं थोड़ा अच्छा ड्रॉइंग बनाएंगे अब ट्राइ करते हैं यह इस तरीके से ओह यह इतना अच्छा नहीं है हाँ यह ठीक है लेकिन यह पेंसिल ब्रैंडेट नहीं लग रही हम पेंसिल टूल पर अगर डबल क्लिक करेंगे तो यह पेंसिल टूल आप्शन्स हमें दिख रहा है इसे हम पूरा स्मूथ कर देते हैं और फिर ड्रॉ करते हैं तो आहा यह मज़ा आ गया यह रही देंगे तो यहां हमें जॉइन टूल दिखाई दे रहा है इसकी मदद से यह जो एक्स्ट्रा है इसको अगर ड्रैक करेंगे तो यह रिमो हो गए है पैंसिल टूल की मदद से हम इस तरीके के कुछ ड्राइंग्स बनानी की कोशिश करते हैं इसके आप जितनी प्रैक्टिस क करेंगे ना आपको यह इजी लगेगा इसे थोड़ा एड्जिस कर लेते हैं इस फ्रेंड्स हमने पिछली मरतबा सीखा है कि पात को हम कभी भी इलीट कर सकते हैं यह उसे चेंज कर सकते हैं इस तरीके से इन अंकर पॉइंट को सेलेट करते हुए रोटेट टूल की मदद से हम इस तरीके से रोटेट करेंगे लेकिन यह यहां पर एक एरत दिख रहा है इलिस्ट्रेटर ने हमें यह स्मूथ टूल डिया हुआ है इसकी मदद से हम पोशिश करके देखते हैं इससे तो अच्छा हम एंकर पॉइंट कर देते हैं यह सही हो गया इन्हें थोड़ा डायर हम यहां कुछ ड्राइंग्स बना लेता हैं पेंशिल की मदद से यह मैंने राउंड बना लिये यह ड्रैंगल यह रेक्टंगल लेकिन यह तोश ही मैं रहा हरा अब ट्राइ करते हैं शेपर डू से यह सर्कल यह एलिप्स घुत्斯 औरहरेक्ट थे तो मस्त है यार यह पूरा ड्रॉइंग अब इस ड्रॉइंग को थोड़ा हम क्रियेटिव बनाते हैं यहां स्ट्रोक्स के विर्द के वेरियेबल दिये गये हैं इसके मदद से हम थोड़ा इसमें मजा लाने के कोशिश करते हैं यहां पर विर्द कम है और यहां पर ज्यादा इसे स्वाप करना है तो इस के डायरेक्शन्स चेंज हो गए यह थोड़ा सही नहीं लग रहा यहां स्ट्रोक पर क्लिक करके कैप्स एंड कॉनर्स को हम रांडेट कर लेते हैं तो यह अच्छा लग रहा है यहां पर हमने रोटेट करेंगे तो यह एक थोड़ा वाव फैक्टर बन गया है अब इसके अगर डायरेक्शन हमें चेंज करनी हो यहां उपर की तरफ मोटा और नीचे की तरफ पतला लग रहा है इसे अगर हमें रिवर्स करना है तो हम इसके लिए पैंसिल टूल की मदद से या फिर पेंट टूल की मदद से अगर इस एंकर पॉइंट पर आएंगे तो देखी यह चेंज हमें दिख रहा है इस पर हम शिप्ट की होल्ड करते वह क्लिक करेंगे तो यह डायरेक्शन चेंज हो गई आई याद रखिए हमने अपने पैंसिल को स्मूथ रखा हुआ है और इस तरीके के ड्रॉयंग हम करने की कोशिश करेंगे अब हमने यहाँ पर एक लीफ ऐने पता बनाने की कोशिश की है इसको हमने कलर किया और इसके स्ट्रोक को फिर से हमने उसी तरीके से उसके विर्ट के साथ में थोड़ा चेंज किया कि इसके स्ट्रोक को हम अरे रोटेट करेंगे ताकि यह एक लुक का जा हम और एक लिफ बनाते हैं पनालिया और सीजर की मदद से इसकार करी यहां पर इसे हम अंदर चाह को स्केल डावन करते हैं कि थोड़ा हम इस शेप को रिफाइन करते हैं यहां एक एरर दिख रही है इस एरर को एक तो हम यहां पर माइनस एंकर पॉइंट कर सकते हैं या फिर डिलीट भी कर सकते हैं ड्रॉइंग में कभी-कभी इस तरीके के एरर रहे जाते हैं यहां पर यह स्ट्रोक बहुत ही पतला लग रहा है इसे हमें मोटा बनाने के लिए हैंने इसे थोड़ा वाइड करने के लिए इसके लिए इलिस्टेटर ने विर्ट टूल हमें दिया हुआ है यह बहुत काम की चीज है इसकी मदद से हम इसे थोड़ा बढ़ा बनाते हैं अब इस स्ट्रोक को अगर हमें कलर करना है तो इस तरीके से आई डॉपर्स अगर हम करने की कोशिश करेंगे तो यह नहीं होगा। इसके लिए हम यह चीज समझनी होगी कि हमने फील और स्ट्रोक को किस तरीके से कलर्स करने हैं। इसके डीटेल्स हम आगे सीखने वाले हैं। लेकिन यहां पर हम यह कलर पैलेट बना लेते हैं। उसका तरीका यह है। यहां स्वाचेस में हम यह कलर पैलेट ले लेंगे। यह स्वाचेस आपको अगर यहां नहीं दिखाई दे रहे तो विंडोज में आप स्वाचेस को अन कर सकते हैं। अब इसके हमें ज़रूरत नहीं है इसी तरीके से हम पेंट टूल, रेक्टेंगल टूल, लिप्स टूल या फिर और भी कोई शेप यूज़ करते हुए इसी प्रोसेस से हम बहुत सारी क्रियेटिव चीज़े बना सकते हैं यह बहुत सारे वीर्ट प्रोफाइल हमें यहां पर दिये गए हैं और भी हम कस्टमाइज वीर्ट प्रोफाइल बना सकते हैं फ्रेंड्स जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे यह डिटेल चीज़े सिखते जाएंगे फ्रेंट्स ड्रॉइंग के बहुत सारे टूल्स है जैसे पेंट टूल हमने सिखा है अभी हमने पेंसिल टूल लेखा इसके साथ में और भी कुछ टूल्स आते हैं ब्रश है बहुत सारी चीज़े हैं यह हम एक एक करके सिखते जाएंगे फ्रेंट्स आप सबस्क्राइब जरूर कीजिए क्योंकि आप हमारे साथ बने रहेंगे तो बहुत सारी नई नई चीज़े हम सिखते जाएंगे थैंक्स पार वाचिंग प्रेंट्स आते हैं पार वाचिंग एक कार वाचिंग ड्रूर कर वाचिंग